हाय दोस्तों, आप देख रहे हैं Guru Jeet Vlogs और आज हम बात करने वाले हैं top 10 bikes under 70,000 in India. दोस्तों, इंडिया में ऐसी कौन सी बाइक है जो सत्तर हज़ार के आसपास में है, जिसका मेंटेनेंस कम है, बजट फ्रेंडली है, पार्ट कॉस्ट ईजी होता है, इंडियन रोड्स के लिए बनी हुई है, वो सारी बाइक्स के बारे में आज बात करने वाले हैं। दोस्तों, ये वीडियो को शेयर जरूर करिएगा और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। एंड चलिए जल्दी जानते हैं वो कौन सी है टॉप टेन बाइक्स। दोस्तों टेन नंबर पे है होंडा का ड्रीम नियो। दोस्तों होंडा जो है बेस्ट इंजन के लिए जानी जाती है। दोस्तों इसकी साइन जो है बहुत ज़्यादा सेल होती है। एंड दोस्तों ये जो मॉडल है नियो बहुत ज़्यादा सिंपल लुक में दिया गया है एंड इंडियन रोड्स के लिए बहुत ही अच्छा है। दोस्तों अगर इसके स्पेसिफिकेशन की बात करें तो 109.19 सीसी का इसके अंदर इंजन आता है जो कि एयर कूल इंजन है, फोर स्ट्रोक ऐसा इंजन इसके अंदर आ रहा है। मैक्सिमम पावर जो प्रोड्यूस कर रहा है 8.31 bhp का पावर प्रोड्यूस कर रहा है। जो टॉर्क है 909 एनएम का टॉर्क है। दोस्तों फ्रंट एंड रेयर दोनों में ही आपको उसमें ड्रम मिलने वाले हैं। 85 के एम पी एल के आसपास का एवरेज दे रहा है, मतलब ऑन रोड अगर लेके चलें तो 70 के आसपास तो मिनिमम देने वाला ही है। इसका वेट भी बहुत लाइट है, 110 किलो के आसपास की बाइक पड़ती है। जो इसका प्राइस रहने वाला है वो है 52,000 के आसपास में। ये दिल्ली के आसपास का एक्स शोरूम प्राइस है। थोड़ा बहुत एक्स शोरूम प्राइस जो होता है ऑलमोस्ट हर जगह पे सिमिलर ही होता है। इसके ऊपर आर टी ओ इंश्योरेंस और एसेसरीज और बाकी चीज़ें ऐड होती हैं। दोस्तों अगर आप इस, इस मॉडल के प्रो एंड कॉन्स के बारे में बात करें जो कि इंपॉर्टेंट है, आपको जब बाइक ले रहे हो तो वो ध्यान में देना चाहिए। दोस्तों प्रोज है इसमें अलॉय व्हील्स आपको मिल जाएगा, सेल्फ स्टार्ट मिल रहा है, ट्यूबलेस टायर मिल रहा है, लॉन्ग सीट मिल रही है, मेंटेनेंस बैटरी मतलब मेंटेनेंस फ्री बैटरी मिल रही है जो कि ड्राई बैटरी होती है। एंड दोस्तों कॉन्स में आप देख रहे हैं कि सामने आपको दिखा होगा कि लिमिटेड कलर ऑप्शन, इसमें कलर ऑप्शंस बहुत ही कम है। एंड दोस्तों दूसरे जो वेरिएंट्स हैं उसका कॉस्ट जो है वो भी थोड़ा ज़्यादा है। दोस्तों नाइन नंबर पे आता है Splendor plus I three S model. Hero की जो मॉडल है दोस्तों एक टाइम पर राज करता था, हर दूसरा तीसरा जो मॉडल था वो स्प्लेंडर ही होता था। ये इसका एडवांस वर्जन है। दोस्तों अगर इसके स्पेसिफिकेशन डिटेल के बारे में बात करें तो दोस्तों स्पेसिफिकेशन बहुत ज़्यादा सिंपल है। इंजन जो है इसमें 97.2 सीसी का इंजन आ रहा है, इसके अंदर air cool four stroke single cylinder O H C engine इसके अंदर फॉर्मेट है। दोस्तों इसमें जो पावर प्रोड्यूस कर रहा है 8.36 पी एस का पावर है, टॉर्क जो है 8.05 एन एम का टॉर्क है। ब्रेक आगे आगे और पीछे दोनों में ही आपको ड्रम ब्रेक मिलने वाले हैं। दोस्तों कंपनी जो बोल रही है 81 के एम पी एल के आसपास में इसका माइलेज एवरेज बोल रही है, 65 टू 70 के आसपास में आराम से देती है। वेट जो है 110 किलो के आसपास में आपको मिल जाएगा। दोस्तों इसका जो प्राइसिंग है 52,000, 52 टू 55,000 के आसपास में ही घूमता रहता है। अलग अलग सिटीज़ में आपको इसका एक्स शोरूम प्राइस जो है ऑलमोस्ट सिमिलर मिलेगा। इसके प्रो एंड कॉन्स के बारे में देख लेते हैं कि इसमें डिटेल्स क्या हैं। दोस्तों इसमें प्रोज जो है वो है फ्यूल सेविंग टेक्नोलॉजी इसके अंदर डाली हुई है जो कि आई थ्री एस है। सेल्फ स्टार्ट मिल रहा है इसमें, अलॉय व्हील मिल रहा है आपको, ट्यूबलेस मिल रहा है। दोस्तों ये तो हो गया। दोस्तों कॉन्स की अगर बात करें तो डिज़ाइन में उतना चेंजेस नहीं किया। ये जो आप डिज़ाइन देख रहे हैं सालों से यही डिज़ाइन आ रहा है, इसी में छोटे मोटे छोटे मोटे चेंजेस मॉडिफिकेशन किए जा रहे हैं। तो यही चीज़ है, थोड़ा सा अभी इसमें कुछ चेंजेस लाने की जरूरत है, या तो फिर बहुत पुराना जब ओल्ड मॉडल था वैसा ही होना चाहिए। तो दोस्तों ये है कॉन्स।
दोस्तों एट नंबर पर है T V S Radeon one ten C C model and ये मॉडल जो है इसका लुक जो है थोड़ा सा एकदम बेसिक सी डी हंड्रेड जैसा और स्प्लेंडर जैसा एक कॉम्बिनेशन टाइप का है ना, वैसा लुक लगता है। एंड इंडिया में बहुत ज़्यादा सेल भी हो रहा है अभी, इसीलिए इसको एट नंबर पर रखा है। अगर इसके स्पेसिफिकेशन और डिटेल के बारे में बात करें तो दोस्तों इंजन जो आ रहा है इसके अंदर 109.7 सीसी का इंजन आ रहा है, सिंगल सिलेंडर इंजन है, four stroke engine, air cool engine इसके अंदर आ रहा है। दोस्तों पावर जो प्रोड्यूस कर रहा है 8.4 पीएस का है एंड टॉर्क जो है वो 8.7 का है और फ्रंट एंड रेयर दोनों में ही आपको ड्रम मिल रहा है। इसमें डिस्क के वेरिएंट भी अवेलेबल हैं। दोस्तों इसका जो माइलेज है वो थोड़ा सा कम है दोस्तों, इसमें सेवेंटी के आसपास में इसको आपको माइलेज मिल रही है एंड सिटी में अगर आप देखेंगे तो सिक्सटी के आसपास में आराम से निकाल देगी। एक सौ बारह किलो के आसपास का वेट है, फिफ्टी टू थाउजेंड के आस fifty two to fifty three thousand के आसपास में इसका एक शोरूम प्राइस है। दोस्तों ये तो हो गया डिटेल और स्पेसिफिकेशन। अगर प्रो एंड कॉन्स की बात करें जो कि इंपॉर्टेंट है वो आपको जानना, तो दोस्तों इसमें बहुत सारे प्रोज एंड कॉन्स जो हैं वो बहुत ही कम है। तो प्रोज जो आपको देखना है फ्रंट डिस्क के ऑप्शन मिल रहा है, क्रोम रेयर व्यू मिरर मिल रहा है दोस्तों, L E D D R L मिल रहा है, एटीन इंच का व्हील मिल रहा है, U S B charger spot मिल रहा है दोस्तों, सिंक्रोनाइज सिंक्रोनाइज ब्रेकिंग सिस्टम मिल रहा है, साइड स्टैंड इंडिकेटर है। ये प्रोज की लिस्ट तो लंबी है और उसके बाद जो मेन इशू है ना वो है ब्रेकिंग को लेकर। दोस्तों जो फ्रंट डिस्क है ना उसका स्मॉल साइज है, इसकी वजह से ब्रेकिंग प्रॉपर नहीं है, यही है इसका कॉन्स। दोस्तों सेवन नंबर पे ग्रिप बना रखा है होंडा के लीवो ने। लीवो का जो लुक है वो थोड़ा सा एडवांस और अट्रैक्टिव लुक लगता है, थोड़ा प्लास्टिक पार्ट जो है ना वो थोड़ा ज़्यादा ऐड किया हुआ है, लुक अट्रैक्टिव भी लग रहा है दोस्तों। इसका ग्लैमर जैसा थोड़ा हल्का सा लुक लग रहा है। बट अगर इसके प्राइसिंग एंड स्पेसिफिकेशन और बाकी डिटेल्स के बारे में बात करें तो इसका जो इंजन आता है दोस्तों वो आता है 109.19 सीसी का सिंगल सिलेंडर फोर स्ट्रोक ऐसा इंजन जो होंडा यूज़ करती है। पावर अगर बात करें तो 8.30 bhp power produce कर रही है। टॉर्क जो है वो 909 एनएम का टॉर्क है दोस्तों। इसमें ड्रम ड्रम का भी है कॉम्बिनेशन और डिस्क ड्रम का भी कॉम्बिनेशन इसको मिल जाएगा वो ब्रेकिंग में। माइलेज की बात करें तो 74 के एम पी एल के आसपास बोल रही है कंपनी, आराम से 65 के आसपास में आपको सिटी में दे देगी। अगर वेट की बात की जाए तो दोस्तों इसमें दो वेट दिए हुए हैं, 110 के आसपास जो है ड्रम ड्रम का है एंड जो डिस्क ड्रम का कॉम्बिनेशन देखा जाए तो 1.14 के आसपास में इसमें दे रखा है। प्राइसिंग थोड़ा सा हाई कर दिया गया है, 57.500 के आसपास बोल सकते हैं एक्स शोरूम प्राइस है इसका। एंड अब जान लेते हैं प्रोज एंड कॉन। दोस्तों प्रोज बहुत सारे हैं, जैसे इसमें डिस्क ऑप्शन दिया हुआ है और इसमें दोस्तों सी बी एस भी है और दोस्तों इसमें आपको मेंटेनेंस फ्री बैटरी मिलती है, ट्यूबलेस टायर मिलते हैं, अलॉय व्हील्स मिल जाते हैं, आपको इलेक्ट्रिक स्टार्ट मिल जाते हैं। एंड दोस्तों कॉन्स की बात करें तो सिंगल कॉन है कि इस सेगमेंट में दोस्तों कॉस्ट जो है थोड़ा इंक्रीज किया है because of style and look. दोस्तों ये एक ही कॉन है मात्र, बाकी सारी जो बाइक है परफेक्ट है।
तो सिक्स नंबर पे आता है Hero Passion X Pro 110 CC model. And in model को तो मैंने भी राइड किया हुआ है बहुत पहले, जब 2009 2010 के आसपास जो मॉडल आता था ना, जो थोड़ा हैवी आता था, तो जिसका लुक थोड़ा और ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता था। सो सेम मॉडल किया, मॉडल राइड किया हुआ। अगर इसके डिटेलिंग और प्राइसिंग की बात की जाए तो दोस्तों इसका जो पावर आता है 109.15 सीसी का इंजन आता है, single cylinder air cool four stroke engine इसके अंदर आता है। इसका पावर अगर बात करें तो पावर ज़्यादा है कंपेयर टू दिस सेगमेंट. दोस्तों nine point thirty eight H P का पावर प्रोड्यूस कर रहा है, नाइन एन एम का टॉर्क प्रोड्यूस कर रहा है, डिस्क ड्रम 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 का भी कॉम्बिनेशन इसके अंदर है। दोस्तों माइलेज थोड़ा रिड्यूस हो गया है, 64 के एम पी एल के आसपास में कंपनी बोल रही है, 60 55 टू 60 के आसपास में आपको ईजिली सिटी मिल जाएगा। 120 किलो के आसपास का वेट है, वेट थोड़ा इंक्रीज किया हुआ है, रेट भी थोड़ा इंक्रीज है दोस्तों। इसका जो प्राइसिंग आ रहा है 58,000 के आसपास में एक्स शोरूम प्राइस कहा जा रहा है। और दोस्तों अगर बात की जाए इसके प्रोज एंड कॉन्स की, जो कि इंपॉर्टेंट होते हैं दोस्तों, प्रोज इसमें अगेन बहुत सारे हैं। इसमें इंटीग्रेटेड ब्रेक सिस्टम मिल रहा है, tubeless tyre, self start, disc option भी है, आई थ्री एस टेक्नोलॉजी भी है जिससे माइलेज इंक्रीज होती है। दोस्तों कॉन्स की बात की जाए तो कॉन्स उतने ज़्यादा मतलब नहीं है। एक जो पॉइंट है थोड़ा सा ग्राउंड क्लियरेंस जो है उसको लेकर फिंगर पॉइंटिंग की गई है और टैंक को लेकर फिंगर पॉइंटिंग की है। बाकी जो पॉइंट्स हैं वो उतने ज़्यादा इफेक्ट नहीं करेंगे आपके ऊपर। दोस्तों फिफ्थ नंबर पे है Hero Splendor 125 CC model and ये मॉडल अगेन लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद भी आ रहा है और आपको रोड पे बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा भी। दोस्तों अगर इसके स्पेसिफिकेशन और प्राइसिंग की बात की जाए तो दोस्तों इसका स्पेसिफिकेशन 124.7 सीसी का इंजन आता है, single cylinder four stroke air cool engine आता है, नाइन बी एच पी का पावर प्रोड्यूस कर रहा है। तो टॉर्क जो है 10.35 एन एम का है। दोस्तों ब्रेकिंग जो है इसमें आपको आपको दोनों में ही ड्रम ब्रेक्स मिल रहे हैं। ये एक बहुत बड़ा बड़ा ड्रॉबैक है। माइलेज 60 के आसपास मिल रहा है, 55 के आसपास आराम से देती है। 125 केजी के आसपास बाइक है, 60,000 के आसपास का इसका एक्स शोरूम प्राइस है। दोस्तों मेन चीज़ थोड़ा सा हैवी है और पावर थोड़ा इंक्रीज है, बट अगेन पावर डिलीवरी उतना ज़्यादा नहीं है। चलिए देखते हैं इसके प्रोज एंड कॉन्स। दोस्तों प्रोज एंड कॉन्स की बात करें, प्रोज बहुत ज़्यादा है, इंटीग्रेटेड ब्रेकिंग सिस्टम मिल रहा है, वन ट्वेंटी फाइव सीसी का इंजन मिल रहा है, लो एंड टॉर्क अच्छा है, इंजन मतलब इलेक्ट्रिक स्टार्ट मिल रहा है, ट्यूबलेस मिल रहा है, अलॉय मिल रहा है, तो ये सब चीज़ें अच्छी हैं। अगेन हीरो को लेके ओल्ड डिज़ाइन और डिस्क ऑप्शन जो है ना उसको लेके थोड़ा सा फिंगर पॉइंटिंग की जा रही है, अदरवाइज ये मॉडल ठीक ठाक है। दोस्तों फोर्थ नंबर पे है Bajaj Discover 125 CC model and Discover में बहुत सारे अपग्रेडेशन चेंजेस लुक को लेके, इंजन को लेके, फीचर्स को लेके बहुत सारे अपग्रेडेशन किए गए हैं। बट मेरा एक्सपीरियंस जो है बजाज का बिल्कुल अच्छा नहीं है, बट फिर भी देख लेते हैं जल्दी से इसका प्राइसिंग एंड स्पेसिफिकेशन। प्राइसिंग अगर स्पेसिफिकेशन की बात की जाए तो 124.5 सीसी का इंजन आ रहा है, single cylinder engine, air cool, four stroke engine आपको मिलेगा, 11 पी एस का पावर प्रोड्यूस कर रहा है और 11 एन एम का ही टॉर्क भी प्रोड्यूस कर रहा है, मतलब दोनों ही जो है ऑलमोस्ट सेम है। इसमें आपको दो ऑप्शन मिल रहे हैं दोस्तों, एक आपको डिस्क एंड ड्रम का और ड्रम एंड ड्रम का ऑप्शन भी आपको अवेलेबल मिल रहा है। जो माइलेज कहा जा रहा है 81 के एम पी एल के आसपास का आ रहा है, बट इसका जो माइलेज आपको 70, मतलब मान के चलिए कि 60 टू 70 के आसपास मिलता है, उससे ज़्यादा आपको सिटी में नहीं मिलेगा। इसके प्राइसिंग की अगर बात की जाए तो 58,000 के आसपास का एक्स शोरूम प्राइस है इसका। अगर इसके प्रोज एंड कॉन्स की बात की जाए तो 125 सीसी का इंजन आ रहा है, एलईडी डीआरएल मिल रहा है, डिजिटल कंसोल मिल रहा है, ट्यूबलेस टायर अलॉय व्हील्स के साथ में मिल रहा है। दोस्तों डिज़ाइन जो अगेन बोलूँगा इसमें बहुत सारे चेंजेस तो बहुत सारे कर दिए हैं, अपग्रेडेशन बहुत सारे कर दिए हैं। अगेन डिज़ाइन बहुत ही ओल्ड है और बिल्ड क्वालिटी को लेके जैसे मैंने बताया कि मेरा एक्सपीरियंस इस मॉडल के साथ बिल्कुल अच्छा नहीं है, तो बहुत सारे लोगों ने फिंगर पॉइंटिंग की हुई है। तो थर्ड नंबर पे है Honda C B Shine 125 cc SP model and ये मॉडल जो है होंडा को बहुत ज़्यादा प्रॉफिट कराने वाला मॉडल है, बहुत ज़्यादा मार्केट जो है ग्रोथ किया है इस मॉडल के बाद में। एंड दोस्तों अगर प्राइसिंग एंड स्पेसिफिकेशन की बात की जाए तो दोस्तों ये मॉडल जो है 124.73 सीसी का इंजन आता है इसके अंदर, single cylinder air cool four stroke ऐसा इंजन जो कि होंडा यूज़ करती है। एंड दोस्तों इसका पावर की बात की जाए टेन पॉइंट सिक्सटीन एच पी का पावर है एंड टॉर्क जो है टेन पॉइंट थर्टी का है। एंड दोस्तों ब्रेकिंग में इसमें आपको ड्रम डिस्क और डिस्क ड्रम का कॉम्बिनेशन आपको मिल जाएगा। माइलेज थोड़ी कम है वन ट्वेंटी फाइव सीसी के हिसाब से। एंड दोस्तों 60 के आसपास माइलेज तो देती ही देती है होंडा। एंड दोस्तों इसके वेट की अगर बात की जाए तो वन ट्वेंटी फाइव के जी के आसपास में अप्रॉक्स मिल जाएगा। प्राइसिंग जो है इस सेगमेंट के हिसाब से हाई है दोस्तों। दोस्तों 66,000 के आसपास में इसका एक्स शोरूम प्राइस पड़ रहा है। अगर प्रोज एंड कॉन्स की बात की जाए तो उसके प्रोज अच्छे हैं। वन ट्वेंटी फाइव सीसी का स्प्लिट अलॉय व्हील्स मिल रहे हैं, फाइव फाइव स्पीड ट्रांस गियर्स मिल रहे हैं आपको, इसमें कॉम्बी ब्रेक मिल रहा है, सी बी एस जिसको कहा जा रहा है, ट्यूबलेस टायर के साथ मिल रही है। अगेन कौन कॉन्स जो हैं, जैसे मैंने बताया कि इसका जो प्राइसिंग है वो तो हाई है बिकॉज डिमांड की वजह से, एंड एल ई डीज़ नहीं है दोस्तों। दोस्तों सेकंड नंबर पे आ रहा है हीरो का ग्लैमर मॉडल एंड ये मॉडल का लुक भी अगेन बहुत लोगों, बहुत सारी कंपनीज ने कॉपी किया हुआ है। ये बहुत ही पुराना मॉडल है, लुक जो है थोड़ा सा हल्का स्पोर्टी आपको मिलता है, जो बैक सीट है थोड़ा सा अपर साइड में है, थोड़ा स्पोर्टी लुक इसकी वजह से देखने को मिलता है। चलिए प्राइस एंड स्पेसिफिकेशन देखते हैं। One twenty four point seven C C का इंजन आता है, single cylinder air cool engine, four stroke engine आपको अंदर मिल जाता है। इलेवन पॉइंट फाइव बी एच का पावर प्रोड्यूस कर रहा है, इलेवन एन का टॉर्क है दोस्तों। इसमें आपको डिस्क एंड ड्रम का कॉम्बिनेशन मिल रहा है, सिक्सटी फाइव के एम पी एल के आसपास माइलेज मिल जाती है, वन ट्वेंटी फाइव के जी के आसपास में बाइक है, सिक्सटी थ्री थाउजेंड के आसपास में एक्स शोरूम प्राइस है। दोस्तों मेन चीज़ इसके बता दो ना, तो माइलेज आपको अच्छा देती है, सिक्सटी के आसपास में माइलेज तो आराम से मिल जाएगा, वेट भी नॉर्मल है एंड पावर जो है इस सेगमेंट में अच्छा प्रोड्यूस कर रही है, टॉर्क भी आपको अच्छा दे रही है, ये बहुत ही अच्छी चीज़ है। एंड चलिए जानते हैं इसके प्रोज एंड कॉन्स के बारे में। तो दोस्तों उसमें आई बी एस इसमें टेक्नोलॉजी है ब्रेकिंग के लिए, जो कि आपको अच्छी ब्रेकिंग ग्रिपिंग देती है। वन ट्वेंटी फाइव सीसी का इंजन मिल रहा है, डिस्क ब्रेक ऑप्शन है, ट्यूबलेस टायर और यूनिक डिज़ाइन। डिज़ाइन की जैसे मैंने बात की कि थोड़ा सा डिज़ाइन जो लुक है वो अच्छा किया है, बट इसमें कौन सी है कि दोस्तों braking system, again braking system पे थोड़ा सा वर्क करना पड़ेगा दोस्तों। अगेन इसको थोड़ा सा इंक्रीज करना चाहिए, फोर स्पीड गियर बॉक्स दिया हुआ है, इसको फाइव स्पीड गियर बॉक्स करना चाहिए था। लो ग्राउंड क्लियरेंस भी इसके अंदर है।
दोस्तों फर्स्ट नंबर पे आ रहा है Bajaj Pulsar one twenty five CC model and बहुत ज़्यादा पसंद किया जाने वाला मॉडल है। दोस्तों जो पुराना मॉडल था वन ट्वेंटी फाइव सीसी का, उसके बाद अपग्रेड करने के बाद जो बजाज ने इस मॉडल को यंगस्टर्स के लिए बनाया हुआ है, बहुत ही ज़्यादा पसंद किया जा रहा है। दोस्तों प्राइस एंड डिटेल की बात कर लेते हैं इसकी, तो 124.4 सीसी का इंजन आ रहा है, single cylinder four stroke engine, twin spark air cool engine आ रहा है दोस्तों। ट्विन स्पार्क देख रहे हैं आप, इस प्राइस सेगमेंट में आपको अच्छा मिल रहा है। दोस्तों ट्वेल्व पी एस का पावर प्रोड्यूस कर रहा है, इलेवन एन एम का इसमें आपको टॉर्क मिल जाता है, और जो फ्रंट रेयर जो डिस्क एंड ड्रम का कॉम्बिनेशन है वो आपको मिल जाएगा। 57 जो एवरेज है तो माइलेज है वो थोड़ा कम मिल रही है, 57 कंपनी बोल रही है, बट 50 के आसपास के ही माइलेज रखिएगा। वेट थोड़ा ज़्यादा है, 140 के जी के आसपास बाइक बढ़ रहा है इस सेगमेंट में। दोस्तों जो ड्रम है उसका प्राइस जो है 63,000 के आसपास में और डिस्क जो है उसका 66 के आसपास में एक्स शोरूम प्राइस आपको मिल जाएगा। एंड प्रोज एंड कॉन्स की अगर बात कर लें तो दोस्तों पावरफुल इंजन मिल रहा है, पहले तो आपको स्पोर्टी डिजाइन लुक मिल रहा है, न्यू कलर पेंट्स मिल रहे हैं, ट्यूबलेस टायर मिल रहा है, अलॉय व्हील्स मिल रहे हैं। लुक जो है बहुत ही अट्रैक्टिव, अगेन बोल रहा हूँ यंगस्टर्स के लिए मैं टोटली रिकमेंड करता हूँ। बट इसमें थोड़ा सा कॉन्स भी है that L E D, L E D नहीं है और कलर ऑप्शन ज़्यादा आपको नहीं मिलेंगे। बाकी तो थोड़ा बहुत तो चलता रहता है ऊपर नीचे, बट मेरा टोटली थम्स अप है इस बजाज पल्सर को लेके, वन ट्वेंटी सीसी मॉडल को लेके। आई होप आपको ये टॉप 10 लिस्ट बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। एंड अगर आपको यहाँ तक वीडियो को देख लिया तो सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल मत जाइएगा, अगर सब्सक्राइब नहीं किया एंड लाइक जरूर ठोक दीजिए एंड शेयर करिए अपने फ्रेंड, फैमिली और कलीग्स में, ताकि उनको भी अपडेट हो सके 70,000 के अंदर कौन सी बाइक है, किसी को गिफ्ट करना है, किसी को लेना है, किसी को बाय करना है, यंगस्टर्स के लिए बहुत अच्छी है। तो ख्याल रखिए, ध्यान रखिए और देखते रहिए Guru Jeet Vlogs. बाय।